Hello everyone, last video पे हम लोगों ने जो multiplication सीखे वो थे कुछ डेफिनेट टाइप के multiplication जो किसी एक पर्टिकुलर पार्ट में तभी लग सकते थे जब वो फॉर्मेट फॉलो हो रहा हो। बट आज के वीडियो पे हम लोग जो सीखेंगे वो होंगे यूनिवर्सल मेथड्स। ये ऐसे मेथड्स हैं जिन्हें आप कितने भी डिजिट का multiplication कितने भी डिजिट में कराने के लिए यूटिलाइज कर सकते हैं। अब इसी को आप वैदिक मेथड्स भी कहते हैं, multiplication का वैदिक मेथड भी कहते हैं। तो आज हम इस मेथड को जानेंगे। आप two by two, three by three, four by four, five by five, six by six, even seven by seven, जहाँ तक आप चाहें वहाँ तक कर सकते हैं। बट जितना हम लोग के एग्जाम पे यूटिलाइज होने वाला है वो मैक्सिमम थ्री बाई थ्री या फोर बाई फोर तक का multiplication जाता है। इससे ज़्यादा डिजिट का multiplication आपके एग्जाम पे नहीं आएगा, क्योंकि आपको एग्जाम के अकॉर्डिंग, चाहे वो आपका क्लर्क का एग्जाम हो या पीओ का एग्जाम हो, उन्हें ये चेक करना होता है कि पीओ के एग्जाम पे आपकी डिसीजन मेकिंग एबिलिटी कितनी अच्छी है, आप चीज़ों को कितना फास्ट कर सकते हो। कभी भी ये नहीं चेक करना होता कि आप एक कैलकुलेटर के तरीके वर्क कर पा रहे हैं या फिर नहीं, राइट। तो इन चीज़ों को समझते हुए और ये देखते हुए कि एग्जाम पे कहाँ तक अपने को चीज़ें यूटिलाइज हो सकती हैं, कहाँ तक की चीज़ें आ सकती हैं, उस पर बेस्ड हम लोग यहाँ पर multiplication जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। अब देखिए, सबसे पहले हम लोग टू बाई टू multiplication की बात करेंगे। टू बाई टू multiplication या दो में दो डिजिट का multiplication कराना आप लोगों ने पहले भी कराया हुआ है ऐसे multiplication exams में, आप स्कूल्स वगैरह में करते रहें और सभी को करना आता है। तो वो बेसिक मेथड तो मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला नहीं हूँ। यहाँ पर हम लोग कुछ डिफरेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे, राइट। जैसे कि एग्जांपल्स आपके सामने है twenty three into seventy four, इसका आपको multiplication कराना है। इसके अलावा eighty three into sixty five इसका कराना है। तो अभी आंसर निकालना मत स्टार्ट करें, एक बार चीज़ को समझ लें। सब कुछ समझ गए ना तो आप कितने भी डिजिट का करा पाएंगे, सिंगल लाइन पे आप कर पाएंगे और अपना आंसर भी निकाल पाएंगे। जैसे यूजुअली अगर मुझे twenty three into seventy four कराना हो तो बेसिक मेथड पे हम लोग क्या करते हैं, जो हमें आता था कि पहले हम लोग फोर का पूरे ट्वेंटी थ्री पे कराते हैं multiplication, तो आपके पास एक लाइन बन के आती है। यहाँ पर फिर हम क्रॉस का निशान लगाते थे। फिर हम सेवन का multiplication ट्वेंटी थ्री में कराते थे तो दो पार्ट और बन के आते थे, और फिर हम इन सभी को ऐड करते थे और ऐड करने के बाद हमारे पास यहाँ पर रिजल्ट मिलता था। यही करते थे। अब यहाँ पर क्या है, ओवरऑल आपके तीन स्टेप हो जाते हैं और कहीं पे भी अगर आप गलती कर जाते हैं सॉल्व करते समय तो फिर आपका आंसर वहीं के वहीं ख़त्म। कि फिर आप उस चीज़ को एग्जाम पे तो चेक करने से रहे, क्योंकि एग्जाम पे क्या होता है ना, एक प्रेशर बिल्डअप हो जाता है आपके ऊपर, और ऐसी कंडीशन पे जिसकी आपने अच्छे से प्रैक्टिस करी हो, जिसमें स्टेप्स कम हो, वही आप लोग के लिए बेस्ट मेथड होता है। तो हम लोग यहाँ समझते हैं किन किन स्टेप्स में हम लोग इसे करेंगे। जैसे कि स्टेप समझिएगा, इधर साइड की ओर जो डॉट्स लिखे हुए हैं यहाँ पर हम सारे के सारे स्टेप्स को जानेंगे। अब सबसे पहला स्टेप क्या होगा, ये देखो, ये जो डॉट्स है नंबर्स, जैसे twenty three into seventy four लिखा है तो ये first number, second, third, fourth इस तरीके से दिख रहा है, तो डॉट से रिप्रेजेंट किया हुआ है। अब ये मेथड आपसे कहता क्या है कि सबसे पहले आप क्या करें, लास्ट वाले डिजिट्स का multiplication कराएं।
देखा, लास्ट वाले डिजिट का multiplication कराएं और ये आपका फर्स्ट स्टेप होगा। जो भी आपका रिजल्ट आता है उसे आप रखें और हमेशा आप लोग सिंगल डिजिट रखेंगे। अगर कुछ एक्स्ट्रा बच जाता है सिंगल डिजिट के आगे तो वो आप कैरी कर देंगे और नेक्स्ट स्टेप पे आप उसको ऐड करेंगे। तो पहला स्टेप क्या होता है, लास्ट में लास्ट डिजिट का कराना, जो इस तरीके से दिख रहा है इसका आपने multiply कराया। सेकेंड स्टेप क्या होगा, क्रॉस पे जो वैल्यू दिख रही है इसका multiply कराना, एग्जैक्ट इसी तरीके से। पहला स्टेप आपने लास्ट वालों का multiply कराया, दूसरा स्टेप आपने वैल्यूज का क्रॉस में multiplication करा दिया। तो this one is step number two. और थर्ड स्टेप क्या होगा, यहाँ पे आपका फिर से लास्ट वालों का multiply कराना, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सब कुछ एक साथ बना दिया है तो चीज़ें सारी की सारी क्लियर होंगी। फिर से डाउट है तो एक बार समझ लो, हटा दो इस चीज़ को पूरा और अच्छे से समझें। पहले मैंने क्या कहा कि आप वैल्यू में multiplication कराइए लास्ट वालों का। जैसे यहाँ पर देखें तो आप सबसे पहले फोर और थ्री का multiplication कराएंगे। फोर इंटू थ्री कितना आता है, ट्वेल्व, तो ट्वेल्व के लिए आप टू लिखें और कैरी रख दें वन, ठीक है। तो ये पहला स्टेप आपका यहाँ पर कंप्लीट हो चुका। क्लियर है बात, कोई भी डाउट नहीं होगा। कैरी को आप इस तरीके से नीचे अगर लिखते जाएंगे तो कैरी कभी भी जोड़ने में डाउट नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि आप उस चीज़ को भूल गए या फिर कोई गलत कैरी ऐड कर दिया, तो इसको आप आराम से लिख सकते हैं। फोर इंटू थ्री ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व का टू लिखा, कैरी वन। सेकेंड स्टेप क्या होता है, हम लोग वैल्यू में क्रॉस में multiplication कराते हैं, तो ये आपका सेकेंड स्टेप है। तो अब आइए आप यहाँ पर देखें, फोर इंटू टू कितना होगा, एट, और सेवन इंटू थ्री कितना होगा, twenty one. Four into two eight और सेवन इंटू थ्री ट्वेंटी वन। अच्छा, ट्वेंटी वन और एट कितना हो गया, इसको आप माइंड पे कैलकुलेशन रखें तो ही सही है, ऐसा ना हो कि आप इसको ट्वेंटी वन और एट इस तरीके से लिख रहे हैं, ये काम कभी नहीं करना, ठीक है। ट्वेंटी वन और एट कितना हुआ, ट्वेंटी नाइन, कैरी भी था वन, थर्टी हो गया। थर्टी में से आप अपने पास केवल जीरो रखेंगे और नेक्स्ट स्टेप के लिए थ्री कैरी कर देंगे। क्लियर है बात? दो स्टेप खत्म हो चुके हैं। तीसरा स्टेप क्या था, आप फिर से साइड बाय साइड multiplication कराते हैं, ऊपर से नीचे की ओर multiply कराते हैं। तो ये आपका थर्ड स्टेप है और इस पर क्या करेंगे आप, सेवन इंटू टू कितना हो गया, फोर्टीन, फोर्टीन और थ्री कितना हो गया, सेवनटीन। तो सेवनटीन को यहाँ पर लास्ट में आप पूरा लिखेंगे। सारे स्टेप में वन बाय वन आ रहे होंगे, बट लास्ट में जो बचेगा उस सारे चीज़ को आप एक साथ लिख देंगे। तो क्या ये बात क्लियर हुई और multiplication समझ में आया? अब यहाँ पर कुछ लोगों को एक चीज़ आती कि सर ये जो आपने बताया यहाँ पर भी हम इतने स्टेप्स कर रहे हैं और multiplication कराना अपने को पहले से भी आता है, तो जो मेथड यहाँ पर आप बता रहे हैं ये मेथड मेरे पुराने वाले मेथड से किस तरीके डिफरेंट है? मतलब मुझे तो यही लगता है कि दोनों का टाइम एक जैसा ही होगा। तो नहीं मेरे भाई मेरी बहन, इस तरीके से चीज़ें नहीं वर्क करती। यहाँ पर क्या होगा कि जो भी आप कैलकुलेशन करेंगे आप थोड़ा सा इसकी प्रैक्टिस कर लेना और फिर आप मान लीजिए दस क्वेश्चन या बीस क्वेश्चन साथ लीजिए और अपने दूसरे फ्रेंड को दे दीजिए। एक तरीका वो आप उसको यूज़ करें जो आपने अभी यहाँ पर सीखा और दूसरा बेसिक से कर रहा है तो आपको स्पीड का डिफरेंस डायरेक्टली समझ में आ जाएगा, ठीक है। सिंगल लाइन पे आंसर आता है, मिस्टेक्स की पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है। अब जैसे अगला है, केवल प्रैक्टिस ही आपको करनी है, इसका मुझे आंसर निकालना है, तो क्या होगा, सबसे पहला स्टेप फाइव इंटू थ्री कितना हुआ, फिफ्टीन, फिफ्टीन का हम लोग लिखेंगे फाइव कैरी वन। अभी मैं आराम आराम से बता रहा हूँ, आगे हम लोग इसको और फास्ट करेंगे, ठीक है।
फाइव इंटू थ्री क्या हो गया? फिफ्टीन फिफ्टीन का फाइव कैरी वन। फिर क्या बचा? सेकंड स्टेप, ये क्रॉस से multiplication कराना होता है और क्रॉस से multiplication कराने के साथ साथ ऐड भी करना होता है। तो एट फाइव ज़ा कितना हो गया? फोर्टी और सिक्स थ्री ज़ा कितना हो गया? एटीन। तो फिर से एक बार देखो, एट फाइव ज़ा फोर्टी और सिक्स थ्री ज़ा एटीन, फोर्टी और एटीन कितना हो गया आप लोगों के लिए? Fifty eight. Fifty eight plus nine कितना हो जाएगा? फिफ्टी नाइन। तो फिफ्टी नाइन का नाइन लिखा, कैरी हो गया फाइव, ठीक है। फिर स्टेप दो खत्म हो गए ना, तीसरा स्टेप क्या होगा? एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, ठीक है, फोर्टी एट प्लस फाइव कितना हो जाएगा? फिफ्टी थ्री। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा? फाइव थ्री नाइन फाइव, ठीक है। So five three nine five is the answer. बात समझ में आ गई? तो इस तरीके के कितने भी क्वेश्चंस आपके सामने आए आप उसे आराम से कर सकते हैं। तो अभी आप लोगों ने इन क्वेश्चंस को करना सीखा। अब ऐसे ही और एग्जांपल हम लोग देख लेते हैं। तो ये तो सेम क्वेश्चन है। जैसे क्वेश्चन आपके पास कुछ ऐसा है, ये लिखा हुआ है थर्टी टू इंटू फोर्टी थ्री। अब थोड़ा सा इसको जल्दी करेंगे तो क्या होगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, कैरी कुछ बचा नहीं, आगे बढ़ते हैं, थ्री थ्री ज़ा नाइन और फोर टू ज़ा एट, ठीक है, नाइन और एट कितना हो गया? सेवनटीन, तो सेवनटीन का कितना हुआ? सेवन, कैरी कितना हो गया? वन, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व और वन कितना हो जाएगा? थर्टीन, तो वन थ्री सेवन सिक्स इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है बात? ज़्यादा फास्ट हो गया, फिर से एक बार समझ लो। हमने क्या किया यहाँ पर, हटा देते हैं इसको पूरा, ठीक है। हमने यहाँ पर सबसे पहले जैसे स्टेप लिखे रहेंगे ना तो फिर आप डाउट पे रहेंगे। हमने सबसे पहले क्या किया, इस स्टेप का multiplication थ्री टू ज़ा सिक्स का सिक्स, कैरी कुछ था नहीं तो लिखा नहीं, क्रॉस में multiply कराएंगे और ऐड करेंगे, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर टू ज़ा एट, नाइन और एट कितना हो गया? सेवनटीन, तो सेवन लिखा, कैरी वन हो गया। अब क्या होगा, लास्ट स्टेप बचता है ये, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस वन कितना हो जाएगा? थर्टीन, ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अब इसके अलावा इसी मेथड से आप कितने भी डिजिट का कर सकते हैं, जैसे मैंने कहा थर्टी एट ले लें और सेवेंटी फोर ले लें, किसी भी बेस के पास कोई भी डिजिट हो आप उसको आराम से multiplication करा पाएंगे, केवल और केवल आपके कैलकुलेशन पर बेस्ड। तो इसका आंसर भाई आप लोग निकाल ही लेंगे। एट फोर जा कितना, थर्टी टू का टू, कैरी कितना हो गया? थ्री, ठीक है। इसके अलावा multiplication यार क्या करना है इस पर, अपने आप ही करिएगा इसको, ठीक है, खुद से करें और देखें आंसर क्या आ रहा है। आप जितने चाहो उतनी चीज़ें बना सकते हो। इवन इसी तरीके से आप नंबर्स के स्क्वायर भी निकाल सकते हो। multiplication समझ में आया ना, ये छोड़ दिया है, अपने आप कर लोगे आप लोग, अब बहुत ही आसान चीज़ है, तो इस पर क्या टाइम वेस्ट करना। अगर आपने स्टेप समझ लिए तो आप आसानी से कर पाएंगे। इसी मेथड से आप नंबर्स के स्क्वायर भी बहुत जल्दी निकाल सकते हैं। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि आपको स्क्वायर निकालना है 43 का, अगर आपको 43 का स्क्वायर नहीं याद है तो आपको पता है कि स्क्वायर का मतलब यही तो होता है ना कि सेम डिजिट पे उसी डिजिट का multiply करा देना। और इस मेथड से स्क्वायर काफ़ी आसान भी पड़ता है, बट मैं आपको रिकमेंड ये करूंगा कि आप स्क्वायर्स को लर्न करें, ठीक है। स्क्वायर्स आपको जहां तक याद होंगे उतना अच्छा है, बट कोई ऐसा नंबर आ गया जैसे सेवेंटी नाइन, एटी थ्री, अब वहां तक के स्क्वायर्स तो आपने याद नहीं किए हुए हैं, तरीके मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है, बट इसको भी आप यूटिलाइज कर सकते हैं, ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं है, ठीक है। थ्री थ्री ज़ा कितना हुआ नाइन, फिर क्या हुआ फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। अब इस पर आसान क्या होता है, जो एक तरफ से आएगा वही दूसरी तरफ भी आएगा, तो ट्वेल्व का डबल कितना हो जाएगा, सीधे सीधे आप कर सकते हैं ट्वेंटी फोर का फोर लिखा, कैरी टू हो गया, फिर क्या बचा, फोर फोर सिक्सटीन और सिक्सटीन और टू कितना हो जाएगा, एटीन। बस आसानी से आंसर आएगा, बहुत ईजी था। फोर्टी थ्री का स्क्वायर करना था ना, क्या किया हम लोगों ने, फिर से देखो इधर लिख दे रहा हूँ, फोर्टी थ्री इंटू फोर्टी थ्री, या इधर क्यों लिखना यार, हम लोगों ने इतनी जगह तो बना के रखी है ना। ये क्या है, फोर्टी थ्री इंटू फोर्टी थ्री। सबसे पहला स्टेप ये, थ्री थ्री से कितना हुआ, नाइन। फिर आपने क्या किया, इधर से multiply और इधर से multiply दोनों ऐड करने हैं, तो एक तरफ से अगर ट्वेल्व आए तो दूसरी तरफ से भी ट्वेल्व आएगा, तो कितना ट्वेल्व का डबल कितना हो गया, ट्वेंटी फोर का फोर कैरी कितना हो जाएगा, टू। और फिर आपने कहा फोर फोर जा कितना, सिक्सटीन, और सिक्सटीन और टू एटीन, तो वन एट फोर नाइन यहाँ पर आंसर। तो इस तरीके से आप स्क्वायर्स को भी ऐसे बहुत जल्दी निकाल सकते हैं, बट रिकमेंडेड क्या है, स्क्वायर्स आपको लर्न होने चाहिए, ठीक है। तो टू बाई टू multiplication समझ में आ गया, बहुत ईजी था।